सक्ति निकास खंट अंदरगत ग्राम पंचयात परसदा खुर्द के वर्तमान सर्पंच पर पूर्व सर्पंच द्वारा कई आरोप लगाते हुए शिकायत अनुविभागे अधिकारी रजस्व कोदी जिसमें पूर्व सर्पंच की 6 मा की मान दे राशी तथा उसके द्वारा कराये गए शाला भवन निर्माण की अंतिमकिस्त एवं गौठान में डाले गए पैरा की राशी वर्तमान सर्पंच द्वारा प्रस्ताव पारित कर निकाल दिये जाने का आरोप लगाये है जिस पर सक्ति जनपत के मुखिकार पनान अधिकारी द्वारा जाज के लिए टीम गठित की गई जहां अधिकारी द्वारा परसदा खुर्द पहुचकर ग्राम पंचैत भवन में दोनों पक्षों की बात सुनी तथा सभी दस्तावे जब्तकर अपने साथ ले गए यहां उलेखिनिये है कि पूरो सर्पंच द्वारा जहां लगभक पौने तीन लाख को वर्तमान सर्पंच द्वारा प्रस्ताव कर निकालने का आरोप लगा जा रहा है वहीं वर्तमान सर्पंच का कहना है कि सभी आरोप जूटे हैं जाच में सच सामने आ जाएगा जिसको दिशंबर महा में विड्राल कर लिये लोग और आज तक भुकतान नहीं किये उसके बाद में मैं शासन द्वारा निर्देशी पैरा धुलाई का गुठान के लिए पैरा धुलाई करवाया था जिसका भी लोग प्रस्ताव किये और मेरे को राशी अभी तक भुकतान हरण किये और मेरे को आज तक भुकतान नहीं किये लोग कुछा रासी है जिसको इन्होंने हरण किया और मेरे को आज तक भुकतान है हम लोग प्रस्ताओं किये थे और उस राशी का हरांट कर लिये हैं अभी तक कि तक उसके पैसा नहीं मिला है, आकर कर रहा पाइसा अभी तक नहीं मिला है। वीलिडिनी के कर दोहतो ब्रोफाल के है मुणा गई सवाल सद्सब Kolaj में इस हम एए। जनता टेप्स नूस के लिए सकती से राज शर्मा की रिपोर्ट